नमस्कार दोस्तों आएए आज हम सभी जानते हैं कि भिंडी का पानी कैसे करेगा सूगर से लेकर कोलेस्टरोल का इलाज भिंडी कोई मौसमी पौधा नहीं है या हर मौसम में उगाया जाता है और खाया जाता है खाने में कई तरीकों से इस्तेमाल किया जाता है जैसे कि सबजी, अचार या सूप में यह खाने में उतना ही स्वादिश्ट लगता है चाहें वो गर्मियों का सिजन हो या सर्दियों का भिंडी एक कुसुमित पोधा है जो दुनिया के कई हिस्सों में लेडिस फिंगर या उकरा के रूप में जाना जाता है अलग-अलग देशों में इसका नाम बेशक अलग-अलग हों लेकिन काम एक जैसा ही है और अपनी फली के कारण बहुत महंगी है इसे अक्सर कैरेवियन से लेकर चीन तक के व्यंजनों में उपयोग किया जाता है और इसकी लोग-प्रियता हर समय बढ़ती जा रही है खासकर जब से इस सबजी का इस्तेमाल अचार के रूप में साइड डिश या फिर सूप की एक सामगरी के तोर पर किया जा सकता है इसके तेल के लिए भी उपयोग किया जाता है जिसे निकाला जा सकता है तथा भिंडी के तेल के रूप में इस्तेमाल किया जाता है भिंडी के टेस्ट यानि ओकरा टेस्ट के बारे में तो आपको बेशक पता होगा लेकिन भिंडी के पानी यानि के ओकरा वाटर के फायदों के बारे में आपको नहीं पता होगा भिंडी के पानी से शुगर, किद्नी की बिमारियां, दमा और कोलेस्टरोल जैसे जानलेवा बिमारियों का इलाज संभव है तो आईए आज हम आपको बताते हैं कि भिंडी के पानी से कैसे आप इन बिमारियों को दूर भगा सकते हैं इसके लिए जो समगरी चाहिए होगी आपको वो नट कर लिजे चार भिंडी चाहिए होगा आपको और एक कप साफ पानी चाहिए होगा इसके लिए विधी जानिये सबसे पहले भिंडी का उपरी और निचला हिस्सा काट दीजे और भिंडी को बीच में से काट दीजे फिर भिंडी को एक कप पानी में ढाल दीजे और पूरी रात ऐसे ही छोड़ दीजे दूसरे दिन इस मिश्रन का निचोड एक गिलास में निका प्राप्त होंगे आपका सुगर्गायब हो जाएगा आपका कॉलेष्ट्रोल कंट्रोल में हो जाएगा उतनी सी और सरल सफू है इन इलमारियों को अगलिय।